दोस्तों आप कोई भी किसी भी तरह की डिटेल्स लेना चाते हैं, इंक्वारी करना चाते हैं, किसी भी युनिवर्सिटी, किसी भी कॉलिज या किसी भी कोर्स के बारे में, आप एडमिशन लेना चाते हैं किसी भी कोर्स में, आप कुछ जानना चाते हैं उसके बारे में, तो अगर आप special comment में डालना चाहते हैं, कुछ अलग से जानकरी चाहते हैं, और कुछ भी आप लिखना चाहते हैं, जैसे कुछ detail में आप जानना चाहते हैं, तो वहीं जो box है, उसके अंदर अपनी query को आप type करें और भेज दें हमें, हम आप से personally contact जरूर करेंगे, और आपके हर त हैंगे, depend करता है practice आप कैसे कर रहे हैं, LLB करने से पहले अगर आपकी family में, कोई भी advocate साहब है, आपकी family से हो, आपके जानकारी में हो, रिश्यदार में हो, या आपको कोई फ्रेंड हो, तो बहुत अच्छी बात है, आपको कहीं न कहीं से exposure मिलना शुरूर से ही शुरू हो citizenship या फिर मान लीजे practice कराई जाती है, आप admission लेते हैं, हमसे आप contact करते हैं, तो हम within 3 year, 5 year, जो भी आपका law होगा, उसमें आपको training देते हैं, बताते हैं, court में कैसे खड़े होते हैं, और साथ में किस तरह से cases को लड़ा जाता है, LLB करने के क्या फाइदे हैं, साथ में LLB क करने के बाद में अपने practice शुरू कैसे करेंगे, criminal में practice करेंगे, civil practice करेंगे, matrimonial में आप जाएंगे, या फिर check bouncing cases भी बहुत सारे वकील, individual लड़ते हैं, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग sectors आपके बन जाते हैं, criminal practice का एक अलग ही मज़ा होता है, अलग ही रुतबा होता है, ज जो अभी LLB में admission लेना चाते हैं, और from the very first day, मतलब पहले ही दिन से practice करना चाते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत काम का है, ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमरे इस वीडियो के साथ, नमस्का दोस्तों सागत करता हूँ आप सभी का अपने इस चाते हैं LLB करना या आपकी family चाती है, कि आपको law करवाएं साथ में ही आपको advocate बनाएं और फिर आप पने शेत्र में बहुत नाम कमाएं, उसके लिए सबसे पहली शुरुवात आप कैसे करेंगे, आपने मानली जी बारवी पास की है, फिर चाहें किसी भी recognize board से पास की हो, recognize board होना चाहिए, हाला कि solution तो दसवी के बाद diploma जो students 3 साल का करते हैं, वो भी एक solution आपके पास हाला की होता है, जब आप 5 साल की LLB करने के लिए बारवी आप पास हो, या आपने डिप्लोमा क्या है दसवी के बाद, तो आप LLB कर सकते हैं 5 साल की, 5 साल का tenure होता है, semester wise exams होते अगर आपको कोई helping hand मिल जाए, आपके घर परिवार में, रिष्टदारी में, आपके दो सरकल में, कहीं भी अगर कोई वकील सहाब हैं, तो बहुत अच्छी बात है, पहले ही दिन से आपको वो practical चीज़ें देखना और समझना आपको आसान हो जाता है, पर उनके लिए क्या जितने भी students हैं, जिन्होंने अभी admission लिया, या फिर अभी law complete कर ली, पर उनके साथ कोई helping hand नहीं है, सिखाने वाला नहीं है, तो हम जैसी जो firms होती हैं, वो सभी पहले ही दिन से आपको practically चीज़ें का घ्यान देना शुरू कर देते हैं, पहले ही दिन से आपको बताते हैं, क आपने जैसे ही admission लिया, अपनी classes attend करते रहें, थोड़ा time आप दीजिए, और साथ में court का जो कामकाज होते हैं, उन्हें आप समझेए, क्योंकि आगे जाकर जब आप अपनी वकालत complete कर लेंगे, तीन साल के LLB करें या आप 5 साल के LLB करें, complete करने के बाद में जब आप दे या फिर तीन साल की LLB आप करना चाहते हैं, आपने graduation complete की है, या फिर अपने master's complete की है, और मान लीजिए कि graduation में आपके 45% marks नहीं है, क्योंकि LLB करने के लिए 45% marks minimum होने ही चाहिए, वरना आप LLB करना ही पहोगे, अब मान लीजिए आपके graduation में 45% marks नहीं है, पर आपके master's म देती हैं और बहुत सारी universities direct admission भी देती हैं, आप कोशिश करें पहले कि कि किसी भी सरकारी university में आपका admission हो जाए, entrance या किसी भी तरीके से हो, और अगर नहीं होता है आपका admission, NLU जैसी बड़ी-बड़ी संस्ता हैं, बड़े-बड़े colleges हैं, आप वहाँ भी admission ले सकते हैं, IP म आप admission लेना चाहते हैं, तो वहाँ पर direct आपका admission हो जाएगा, direct admission होने के बाद में classes आप attend कीजी, classes जो भी आप attend करते हैं, mood court में कैसे, आप practically चीज़ों को सीखते हैं, क्योंकि, दोस्तों मैंने आपको कई बार आपको बताया है, जितने भी practical courses होते हैं, उन सभी में, exposure का मिलन अलग-अलग acts होते हैं, माल लीजिए, कोई भी आपने देखा कोई sexual offense है, छोटे बच्चे के साथ है, तो वह पॉक्स तो आता है, आपने NDPS जैसे मादक पदारतों के मामले देखे होंगे, निशीले पदारतों के जो मामले बनते हैं, आपने murder cases देखे होंगे, बहुत सारे अलग-अलग तरह के कोई cases होते हैं, डिपेंड करता है किसमें आप practice करने वाले हो, criminal practice जवाब करते हैं, तो criminal practice में बहुत ज़्यादा एक पेचीदा तरीके से आपको अपनी study करनी पड़ती है, साथ में ही आपका रुजान देखना बहुत जरूरी है, आपकी side जाना चाहते आपने admission ले लिया, admission लेने के बाद fees की बात करें, fees सरकारी universities में कम होती है, बट वहाँ पर भी fees देखें, तो 20,000 पिसे लेकर लगवग 50,000 के बीच में per year की fees हो सकती है, बट किसी भी private university में अगर आपने admission लिया, तो आपकी वहाँ की fees, शुदुवाती जो fees है पहले साल से, वह भी 40,000 पिसे लेकर एक लाग तक per year की हो सकती है, as per the university, कौन सी university में आप admission ले रहे हैं, यह सब उस पर depend करता है, और साथ महीं आप जाना चाते हैं, कौन सी अच्छी universities है, कहां से आप law कर रहे हैं, compare करना चाते हैं किसी भी university को, तो comment box में अपने सवाल पूछना, हम आपक यह आप classes का number, classes आप लगाएं, जो भी college में पढ़ाया जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, पर जहां आपका रुजान हो, उस side जो पढ़ने की चीजे हैं, जो उससे related acts हैं, उन्हें भी आप पढ़िए, हाला कि जिनके अंडर भी आप सीख रहे हैं, जिनके अंडर भी नहीं कर पाएंगे, कई बार ऐसा दिखा गया है, law complete करके students आते हैं, अच्छे, मतलब senior के अंडर जब वो practice नहीं कर रहे होते हैं, तो कई साल उनके ऐसे ही बीच जाते हैं, और बहुत मुश्किल हो जाता है, घर के खर्चों को भी पूरा करना, even आना जाना, जब भी आप कि तयारी को शुरू कर दें, जैसा मैंने आपको बताया, इसमें हम आपकी मदद जरू कर सकते हैं, हलाकि हम दिल्ली based हैं, दिल्ली में आपकी मदद अच्छे से कर पाएंगे, दूसरे state में तो हम आपकी आसे मदद नहीं कर पाएंगे, दिल्ली में आपको बता सकते हैं, सोने के बाद में आप जाएंगे provisionally registration करवाएंगे Bar Council of India में या आपके state जो बार है वहाँ जाकर आप registration करवा लेंगे किसी भी court को आप join कर लेंगे court को join करने के बाद जो आपको license मिला provisional license वो दो साल के लिए valid है दो साल के valid है इसलिए valid है क्योंकि अभी आपको A.B. All India Bar Examination क्रेक करना बाकी है अभी आपको A.B. का एक्जाम देना होगा A.B. का आप एक्जाम देंगे उसके लिए forms अक्सर निकलते रहते हैं जैसे ही आपने form फिल किया तो form फिल करने के बाद में आपका एक एक एक्जाम होगा हलाकि ओपन बुक एक्जाम है पर मैं आपको बता दूँ जो एक्जाम आप दोगे इतना भी जादा easy नहीं है थोड़ा सा पढ़कर आए है तो आपको easily crack करने में जादा परिशानी नहीं होगी आप easily उसे pass कर पाएंगे कि उसमें सिर्फ qualifying एक्जाम होता है ऐसे कोई marks नहीं आते है आप जैसे ही उस एक्जाम को pass कर लेते हैं तो मिलता है आपको permanent license permanent license मिलने के बाद में जो भी आपने court join किया है आप आगे high court चले जाएए supreme court तक आप जा सकते हैं जाकर join कर सकते हैं एक वकील साहब जो case को लड़ते हैं criminal cases अगर आप लड़ रहे हो बहुत तरह के challenges आपके सामने आएंगे और बहुत तरह के challenges को आपको tackle करना होगा बकू भी ताकि आपके client को आप नियाए दिलवा सको और उसका case बहुत अच्छे से लड़ सको दोस्तों जब तक आपकी वकालत है जब तक आप इस वकालत के पेशे में हैं मैं आप सभी को बता दू ये बहुत dignity job है मतलब की you are the officers of the court मतलब की आपके पास जिम्मेदारी है जिम्मेदारी भरा एक पेशा है ये जिम्मेदारी से काम करना होता है जिम्मेदारी निभानी चाहिए जिम्मेदारी से केस को लड़ना चाहिए जितना अच्छे से आप केस को परजेंट कर सके उतना अच्छे से केस को परजेंट करें अब हार और जीत दो अलग अलग बाते हैं दो वकिल लड़ते हैं आप पीपी साहब आपके सामने है, यहाँ पर आप अपने case को present कर रहे हैं, कोई एक तो हारेगा और कोई एक जीतेगा, तो हार से आपको घबराना नहीं चाहिए और जीत का इतना बड़ा श्रे लेना नहीं चाहिए, तो कि सिर्फ आपकी journey है यह जो आपकी वकालत field में आपक को निभाएं, बहुती इजद का, बहुती जादा respectful और बहुत dignity के साथ में आपको जो respect मिलती है, वो काबिले तरीफ होती है, कोई भी किसी तरह के सवाल आपके दिल में है, LLB को करने को related, या फिर LLB में admission लेने के related, या फिर कोई भी जानकारी आप चाहते हैं, law के related, या क किस तरह से आप अपनी law को complete करें, कोई भी किसी तरह के सवाल है, कमेंट बाक्स जाके अपने सवाल जरूर पूचें, हम आपको reply करेंगे, और साथ ही अच्छा लगावाज का वीडियो, हमारी वीडियो को जादे जादा अपने दोस्तों परीजिन परिवार में share करें, ताक और वो भी अपने आपको जानकर बना सकें, बहुत बहुत शुक्या दोसे निवाद, हमारी इस वीडियो के साथ बढ़े रहने के लिए